तो भाई इस वीडियो पे हम चर्चा करेंगे Suraj Kumar Ki Project K glimpse को लेकर के जो रिव्यू आया है उसके ऊपर। मुझे बहुत सारा comment आया है, वो वीडियो को शेयर हुआ है और भाई इसको रिप्लाई करो। तो जा करके मैं वीडियो को देखा पहले और वो वीडियो को देख करके बोलता हूँ दोस्त, लिटरली मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत दिल फैला के बाहें खोल के वो फिल्म को अप्रिशिएट कर रहे हैं। तो मैं सोचा कि भाई गलत क्या है, लेकिन उनका जो प्रीवियस वीडियो देखा, मतलब वो जो पोस्टर को लेकर के जो उनका जो वीडियो था, वो पोस्टर को जब देखा तो मुझे समझ में आ गया कि भाई खेल क्या है, लोग क्यों भड़के हुए हैं। देखो यार, प्रोजेक्ट की ग्लिम्स के रिव्यू में वो बोले हैं कि भाई मतलब पूरा का पूरा क्रेडिट नाग अश्विन सर को दिए हैं, है ना, नाग अश्विन सर को दिए हैं और प्रभास का नाम तक नहीं लिए हैं, टोटली नाम नहीं लिए हैं। मतलब यूं मानो अगर एक ऐसा इंसान है दुनिया में जिसको प्रोजेक्ट के मूवी के बारे में पता नहीं है, वो फिल्म में हीरो कौन है अगर उसको पता नहीं है और वो जाकर के डायरेक्टली Suraj Kumar की रिव्यू देखेगा, तो भाई मैं आपको सच बोलता हूँ, वीडियो के लास्ट चंद सेकंड तक इसको पता भी नहीं चलेगा कि प्रोजेक्ट के मूवी में हीरो कौन है, उनका नाम तक नहीं लिया गया है। ओके, नाम तक नहीं लिया गया है और फुल क्रेडिट नाग अश्विन सर को दिया है। भाई मैं इस चीज को दिल से सपोर्ट करता हूँ कि नाग अश्विन सर को फुल क्रेडिट जाना चाहिए, हंड्रेड परसेंट क्रेडिट जाना चाहिए। जो प्रोजेक्ट के मूवी में जो कुछ भी देख रहे हैं ना, जो दुनिया, जो हॉलीवुड लेवल की फिल्म, ये सारा चीज का हर्ता करता भाग्य विधाता जो है नाग अश्विन ही है। इस तरह की दुनिया वो ही देखे थे, उनका परिकल्पना है, उनकी मेहनत है और उनको अप्रिशिएट करना बनता है, हंड्रेड परसेंट क्रेडिट उनको मिलना बनता है। लेकिन प्रभास का नाम नहीं लिए, वो उनकी प्रॉब्लम है, वो वो नहीं लिए, वो जानते हैं क्यों नहीं लिए, ओके छोड़ो। लेकिन भाई जब हम प्रीवियस वीडियो देखते हैं, जब उनका जो फर्स्ट लुक वाला रिव्यू वीडियो जब देखते हैं, वीडियो होगा यही कुछ पांच से छह मिनट का, और पूरा का पूरा वीडियो ना गाइस प्रभास को कोसा गया है टोटली। भाई यही एक हीरो है, यही एक बड़ा स्टार है जो इसके ऊपर इतना खर्च किया जा रहा है। क्या क्या बोले हैं मैं क्या बताऊं आपको। ओके, तो पूरा का पूरा वीडियो में ना उनको ही कोसा गया है, प्रभास को ही कोसा गया है। तो यहाँ पे गलत क्या है बताऊं, मुझे क्या गलत लगा और क्यों मैं आवाज उठा रहा हूं। देखो भाई, जब कोई डिफेक्टिव चीज आता है ना, कोई ऐसा चीज आए जो लोगों को पसंद ना आए, तो अगर वो फिल्म में प्रभास है तो सारा का सारा गलती प्रभास का है। ओके, सारा का सारा गलती प्रभास का है, चलो प्रभास को कोस देते हैं। और अगर प्रभास की फिल्म में कुछ अच्छा आता है, ये जो प्रोजेक्ट की ग्लिम्स में जैसा आया है बिल्कुल ऐसा कुछ आता है, तो सारा का सारा क्रेडिट जाएगा डायरेक्टर के ऊपर। ये क्या है भाई, ये मुझे गलत लगा दोस्त, ये मुझे गलत लगा। अगर वो पोस्टर की रिएक्शन ना देते, वो पोस्टर की रिव्यू ना करते ना, और सिर्फ और सिर्फ प्रोजेक्ट के का ग्लिम्स का रिव्यू आता, तो मैं उनकी रिव्यू को दिल से सपोर्ट करता। और वो रिव्यू में कुछ गलत नहीं बोले हैं, डायरेक्टर को क्रेडिट मिलना चाहिए, डायरेक्टर ही सब कुछ है भाई, डायरेक्टर ही सब कुछ है। वो जिस तरह का डायरेक्शन देगा फिल्म वैसा ही बनेगा, उनको फुल क्रेडिट जाना चाहिए। लेकिन अगर कोई बुरी चीज आ रही है और वो हीरो को आप कोस रहे हो पूरा का पूरा, जैसे कि मतलब प्रभास ही अपने मोबाइल पे सेल्फी लिए और वो फोटो को एडिट करके ये मोशन पोस्टर है, ये ये मेरे फर्स्ट लुक है प्रोजेक्ट के का बोल करके छोड़ दिए, वो फिल्म का एडिटर है, ऐसा सोच करके उसको पूरा का पूरा मतलब सारा मतलब जिम्मेदारी वही है उनका, है ना, गलत उनका ही है, गलती उनका ही है, पूरा का पूरा वीडियो में आप उसको कोसोगे, लेकिन उसकी फिल्म का कुछ अच्छा आएगा तो उसका नाम तक नहीं लोगे। ये गलत है भाई। भाई सूरज कुमार, मैं आपको बताना चाहूंगा, मैं बताना चाहूंगा आपको कि प्रभास की खासियत क्या है प्रोजेक्ट के मूवी में। भाई इस फिल्म में उनका जुड़ना ही उनकी खासियत है भाई। इस तरह की रिक्सी फिल्में, इस तरह की फिल्मों में, इस तरह की एक्सपेरिमेंटल फिल्मों में कोई भी हीरो नहीं जुड़ता है अभी। भाई मैं आपको बताना चाहूंगा सूरज कुमार भाई, आप जो कोई भी इंडियन फिल्म है, जब भी कोई खतरनाक फिल्म आती है इंडियन सिनेमा में, बहुत अच्छा लगता है वो आपका देख करके। कोई भी एक खतरनाक फिल्म आती है, बड़ी फिल्म आती है ना, तो आप शुरू से बहुत अच्छा अतरंगी डांस करके लोगों को एंटरटेन करते हो, अपनी खुशी को जताते हो, बहुत अच्छा लगता है वो सारा चीज़ देख करके। और ये जो इंडियन सिनेमा को लेकर के आप इस तरह की जो डांस कर रहे हो ना अभी, ये किसके बदौलत है आपको पता है? बाहुबली के बदौलत है सर। ओके, बाहुबली के बदौलत है। अगर बाहुबली फिल्म नहीं आता ना तो सभी हीरो, सभी डायरेक्टर अपने कंफर्ट जोन में वही टिपिकल स्टोरी जो हम पहले से देखते आ रहे थे वैसा ही चल, चलता रहता, और वही नॉर्थ साउथ ये सब कुछ चलता रहता। ये पैन इंडिया, ये बिग बजट फिल्म, ये इस तरह की ग्रांड लेवल की फिल्म हमें देखने को नसीब ही नहीं होता। एस एस राजामौली सर ही थे जो इस तरह की कोई रिस्क उठाए, वो भी कुछ एक्सपेरिमेंट किए और वो बाहुबली जैसा फिल्म इंडस्ट्री को दिए, और तभी बैक टू बैक इस तरह की फिल्में आ रही हैं। और वो फिल्में भी प्रभास जुड़े थे अपनी करियर की पाँच से छः छः साल तक की मतलब दाव में लगा करके, वो और कोई फिल्म नहीं कर रहे थे उस टाइम पे, एकदम से बाहुबली को ही टाइम दे दिए। और उसके बाद उनकी जो फिल्में आई वो फिल्में ना नहीं चली, लोग बहुत ट्रोल किए, आप भी ट्रोल करते हो, मैं भी ट्रोल करता हूँ, सब लोग ट्रोल किए, लेकिन फिर भी वो बाज नहीं आए, फिर भी वो एक्सपेरिमेंटल फिल्में कर रहे हैं। उनकी लाइनअप को देख लो भाई, आप जा करके लाइनअप को देख लो कैसी कैसी फिल्मों में जुड़ रहे हैं। तो इस तरह की फिल्में, इस तरह का रिजल्ट आने के बाद भी वो बंदा एक्सपेरिमेंटल ही कर रहा है। क्यों? क्योंकि वो ऑडियंस को कुछ नया दिखाना चाहता है। वो अपने कंफर्ट जोन में रह करके, मतलब वही बाहुबली के स्टैडम अभी डगमाना डगमगाने लगा था सलार से पहले आदि पुरुष के टाइम पे, लेकिन फिर भी वो इस तरह की फिल्में में जुड़ रहे हैं। उनके लाइनअप को आप देख लो जा करके, ओके। तो ये उनकी खासियत है, वो नहीं डर रहा है, वो नहीं डर रहा है कि वो बाहुबली वाला स्टैडम मेरा खो जाएगा या फिर रहेगा क्या होगा, लेकिन मैं ऑडियंस को कुछ नया जरूर दिखाऊंगा। और ये जो उनका जो मतलब उनका जो है ना, ये इस तरह की फिल्मों में जुड़ने का वही उनका खासियत है, जो कि कोई भी हीरो ऐसा नहीं करता। अपने कंफर्ट जोन में ही जा करके फिल्में बनाते हैं। आप किसी का भी एग्जाम्पल ले लो, कहाँ पे अलग देखने को मिलता है सर? और बाहुबली से पहले कब कब देखने को मिलता था और बाहुबली के बाद क्या रिवोल्यूशन हुआ है, क्या ये आप नहीं जानते? तो आप क्यों हैं? क्यों ऐसे? और एक पोस्टर को देख करके इतना भड़क गए कि उनको पूरा इतना ज्यादा कोस दिए, और ग्लिम्स देखने के बाद भी आपको नहीं समझ, नहीं समझ में आया कि उनका नाम भी नहीं लिए। ये गलत हुआ दोस्त, ओके, ये गलत है, इसलिए मैं बोल रहा हूं। नहीं तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है वो ग्लिम्स के रिव्यू में, बहुत अच्छा रिव्यू है, ओके। <laughs> तो और मैं एक चीज दावे के साथ कह सकता हूं, आपको हंसी आएगी लेकिन आप भी फील किए होंगे, शायद वो पोस्टर का रिएक्शन और वो रिव्यू बाद में जब ग्लिम्स देख करके उनको थोड़ा बुरा लगा होगा, इसलिए प्रोजेक्ट के जैसा कंसेप्ट, प्रोजेक्ट के जैसा ग्लिम्स आने के बाद भी वीडियो से पहले वो डांस वाला वीडियो नहीं अपलोड किए। ये बात पक्की है दोस्त। अगर वो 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 पोस्टर रिव्यू वाला वीडियो नहीं छोड़े होते ना, वो रिएक्शन नहीं छोड़े होते, तो हमें वो डांस देखने को जरूर मिलता दोस्त, जरूर मिलता। ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं, सब लोग इसको अप्रिशिएट करोगे। Okay, thanks for watching, have a nice day, take care.